चेहरे की ज़िद्दी झाइयों से अगर आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, काफ़ी सारी चीज़ें इस्तेमाल कर चुके हैं, लेकिन कोई भी फ़ायदा आपको नहीं मिला है, आपकी झाइयाँ चाहे 20 साल पुरानी हैं या 10 साल पुरानी हैं, प्रेगनेंसी के बाद हो गई हैं या हार्मोनल चेंजेस की वजह से हो गई हैं, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी ज़बरदस्त रेमेडी जिसका इस्तेमाल करने के बाद मेरी झाइयाँ पूरी तरीके से गायब हो गई हैं, जो कि आज मैं आपको वीडियो में दिखाऊँगी कि किस तरीके से आप भी मेरी तरह अपनी सालों पुरानी झाइयों को भी हमेशा के लिए टाटा बाय बाय बोल सकते हैं। तो ये रेमेडी होने वाली है उन सभी लेडीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल, जो कि अपनी झाइयों से, दाग धब्बों से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रही हूँ एक ऐसी ज़बरदस्त रेमेडी जिसका इस्तेमाल करने के बाद आपकी झाइयाँ भी बिल्कुल गायब हो जाएंगी, क्योंकि ये रेमेडी सिर्फ आपकी झाइयों को ख़त्म नहीं करती है बल्कि आपके स्किन के टेक्सचर को भी अच्छा करती है।
क्योंकि तो दोस्तों कुछ टाइम पहले तक मेरे फेस पर भी आप ही की तरह इसी तरीके की झाइयाँ थी जो पहले बहुत हल्की थी, लेकिन धीरे धीरे करके काफ़ी ज़्यादा डार्क ब्राउन और काली सी पड़ने लगी थी और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या लगाऊं जिससे मेरा फेस बिल्कुल क्लीन हो जाए। तो मेरी एक डॉक्टर है जिसने मुझे एक होम रेमेडी के बारे में बताया था, उसे मैंने करीबन डेढ़ से दो महीना लगातार इस्तेमाल किया है हर रोज़। उसके बाद मेरा फेस जो है वो धीरे धीरे करके पूरी तरीके से क्लीन हो गया है। वही होम रेमेडी आज मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ, आप भी इसका यूज़ करिए, डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
और इस रेमेडी के लिए मैंने तुलसी का इस्तेमाल किया था जो कि हम सबके घर में होती है। चार से पाँच तुलसी मैं डेली इस्तेमाल करती थी क्योंकि तुलसी जो है वो एंटीऑक्सीडेंट होती है, एंटीबैक्टीरियल होती है और हमारी झाइयों को जो है डीपली क्लीन करने का काम करती है। उसके बाद जो है मसूर की दाल, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी झाइयों को ख़त्म करने के लिए। इसने मुझे बहुत अच्छा इफेक्ट दिया था। तो थोड़ी सी मसूर की दाल आपको लेनी है और इसको ना आपको पाउडर बना लेना है। उसके बाद आपको रेगुलर एक चम्मच मसूर की दाल का इस्तेमाल करना है। बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, झाइयों के ऊपर बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं दोनों चीज़ें। अब इन दोनों चीज़ों को आपको अच्छी तरीके से ना ऐसे मिक्स कर लेना है। तुलसी को तो आप ना कूट लीजिएगा या फिर ग्रेट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको लेना है यहाँ पे एलोवेरा, और एलोवेरा भी आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। मैंने फ्रेश एलोवेरा यूज़ किया था, आप चाहें तो अगर फ्रेश नहीं है तो आप ट्यूब वाला जो मार्केट में मिलता है ना वो एलोवेरा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैंने तो फ्रेश एलोवेरा ही यूज़ किया है हर रोज़, क्योंकि एलोवेरा जो होता है दोस्तों इसमें अल्कलाइन होता है जो कि हमारे जो झाइयाँ हैं ना उसे डीपली क्लीन करने का काम करता है। हल्की हल्की जिनकी झाइयाँ हैं वो तो कुछ दिनों में जल्दी ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन जिनकी झाइयाँ मेरी तरह काली पड़ चुकी हैं, बिल्कुल डार्क ब्राउन हो गई हैं और चिपक गई है ना फेस पे, उनको एलोवेरा का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। उनको थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा क्लीन होने में उनकी झाइयों को, लेकिन डेफिनेटली उनकी झाइयाँ पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगी। और इस रेमेडी की ना सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि मेरे स्किन पे कोई इरिटेशन इससे नहीं हुई है, ना ही कोई जलन जैसा मुझे कुछ ऐसा लगा। सारी चीज़ें मेरे फेस को बहुत अच्छे से सूट हो गई थी। तो ये सारा जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ ना, मेरे ऑयली फेस है तो इस पर बहुत अच्छे से इसने काम किया है।
इसके बाद आपको जो लेना है वो है यहाँ पे टमाटर, क्योंकि दोस्तों टमाटर में होता है विटामिन सी, जो आपके फेस को नेचुरली एक ग्लो देने का काम करता है, आपकी स्किन को हाइड्रेट भी रखता है और आपकी झाइयों को भी हल्का करने का काम करता है। लेकिन इसके जो दो मेन इंग्रेडिएंट है ना, जो आपकी झाइयों पर डीपली काम करते हैं, तो वो हैं तुलसी के पत्ते, मसूर की दाल और एलोवेरा जेल। इन तीनों चीज़ों को ही अगर आप अपने फेस पर लगा लोगे ना डेली, तो आप देखना कुछ ही दिनों के अंदर आपकी झाइयाँ हल्की पड़ती जाएंगी। इसके बाद जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है वो है थोड़ा सा चावल का आटा। ये हमारे स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज भी करेगा, स्किन से जो डेड टिश्यूज़ होते हैं उनको निकालने का काम भी करता है और जो हमारी बढ़ती उम्र के साथ हल्की फाइन लाइन्स आती है ना, तो उनको भी रोकने का काम करता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इसको लगाना किस तरीके से है। सबसे पहले दोस्तों आप अपने फेस को क्लीन करिए। तो क्लीन करने के लिए ना आप नेचुरल चीज़ों का ही इस्तेमाल करिए, जिसका कोई भी प्रॉब्लम आपके फेस पे कोई साइड इफेक्ट जैसा कुछ भी नहीं होता है। तो फेस को क्लीन करने के लिए आप थोड़ा सा दही और थोड़ा सा बेसन का इस्तेमाल करिए। ये आपकी स्किन से जो डेड टिश्यूज़ होते हैं ना, उनको भी निकालने का काम करता है और फेस को डीपली क्लीन भी करता है और हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। खासतौर पे अगर ड्राई स्किन है तो उनके लिए ये दोनों ही चीज़ें बहुत ही अच्छी होती हैं। आपको एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से फेस को क्लीन कर लेना है, उसके बाद फेस को वॉश कर लीजिए। अब आती है बारी हमारी इस रेमेडी की जो हमें अपने फेस पर अप्लाई करनी है। मैं इसे सिर्फ अपनी झाइयों पर अप्लाई नहीं करती थी, बल्कि पूरे फेस पर ही मैं लगा लेती थी। तो यहाँ पर आप भी ऐसा ही कर सकते हो। अगर आपको झाइयाँ ज़्यादा हैं तो झाइयों पर भी लगा सकते हो, अगर झाइयों की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आपको है, या फिर आप मेरी तरह भी कर सकते हो, पूरे फेस पर अप्लाई करिए, क्योंकि फेस पर भी ये रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है। सिर्फ झाइयों पे ही नहीं करती है, बल्कि फेस के ऊपर भी बहुत अच्छा ग्लो लेकर आती है। हमारे जो पिंपल्स हो जाते हैं और उनके बाद उसके दाग रह जाते हैं, उनके दाग को हल्का करने का काम भी ये रेमेडी करती है। और एलोवेरा जो हमने इस्तेमाल किया है, ये हमारे फेस का जो स्किन टोन होता है उसको लाइट करने का काम करता है और एक बहुत ही बढ़िया से एक चमकीला सा ग्लो आपके फेस के ऊपर लाता है। तो यहाँ पर ये रेमेडी ना मैं हमेशा यूज़ करती थी, खास तौर पर रात के टाइम पे मैं ज़रूर यूज़ करती थी, क्योंकि मैं झाइयों से इतनी ज़्यादा परेशान हो गई थी ना, सारी चीज़ें इस्तेमाल करके देख चुकी थी, लेकिन कुछ भी मुझे फ़ायदा उससे नहीं मिल रहा था। पंद्रह दिन भी मैंने यूज़ किया, महीना भर भी मैंने यूज़ किया, लेकिन कोई भी बेनिफिट मुझे नहीं मिला। लेकिन डॉक्टर की बताई जब मैंने इस रेमेडी का इस्तेमाल किया तब भी मुझे इतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं हो रहा था कि सच में ये झाइयाँ ख़त्म भी हो सकती हैं। मैंने सोचा था मेरा फेस हमेशा ऐसा ही रहेगा, लेकिन मैंने इसे जब कंटिन्यू इस्तेमाल करती रही करती रही तो फिर मेरे को धीरे धीरे करके ना इसके अच्छे रिजल्ट भी दिखने लगे। धीरे धीरे करके जो झाइयाँ थी वो हल्की होती गई, फिर धीरे धीरे करके बिल्कुल गायब हो गई। तो मैंने इस रेमेडी को हमेशा अपने डेली अपने फेस के ऊपर रात के टाइम अप्लाई किया है। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ना है और उसके बाद अपने फेस को क्लीन कर लेना है। इस रेमेडी की जो पांच इंपॉर्टेंट बातें हैं वो हैं, सबसे पहले तो अपने फेस को हमेशा क्लीन रखिए, यानी कि आपको दो से तीन बार अपने फेस को ज़रूर क्लीन करना है। इसके बाद है दोस्त सेकंड दूसरा दोस्तों, जो कि आपको पानी सबसे ज़्यादा पीना है। पानी आपकी स्किन को हाइड्रेट करने का काम करता है। अगर आपके फेस पर Pimple वगैरह हैं तो उसको टच मत करिए, अगर आपकी स्किन पर झाइयाँ हैं तो बार बार उन्हें मत छेड़िए। इसके अलावा अपनी स्किन पर हमेशा मॉइस्चराइज़र ज़रूर अप्लाई करिए और सनस्क्रीन का इस्तेमाल ज़रूर करिए जब भी आप बाहर जाते हैं तो।
तो यहाँ पर सनस्क्रीन का इस्तेमाल ना करने से आपके चेहरे पर जो झाइयाँ हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाती हैं और डार्क कलर की हो जाती हैं। जब 15 से 20 मिनट आपको हो जाएं इस रेमेडी को फेस पर लगाए हुए और हल्की हल्की ये गीली लगे, उसके बाद ही आपको इसे अपने फेस के ऊपर से रिमूव करना है। वो भी किस तरीके से, हल्का हल्का करके आपको अपने फेस को सर्कुलर मोशन में आपको रब करते जाना है। हल्का हल्का, बहुत ज़्यादा प्रेशर से अपने फेस की मसाज मत करिएगा, हल्के हाथों से करिएगा, क्योंकि फेस की जो स्किन होती है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है और हमें इस रेमेडी का यूज़ रेगुलर करना है। तो रोज़ रोज़ अगर आप प्रेशर से अपने फेस को क्लीन करोगे ना तो फेस पर रैशेज़ हो जाएंगे, इसलिए बहुत ही हल्के हल्के हाथों से स्लाइटली आपको फेस पर उंगलियों को मूव करना है और धीरे धीरे करके इस रेमेडी को अपने फेस पर से हटा लेना है। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में इतना बेहतरीन एक खूबसूरत सा ग्लो आपके फेस पर आएगा, आपके फेस की झाइयाँ धीरे धीरे करके कम होती जाएंगी और एक जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है ना हमारे अंदर, वो धीरे धीरे करके बढ़ता है। जो झाइयों की वजह से ना बिल्कुल डल हो जाता है, फेस को देखने का मन नहीं करता मिरर में। तो इस तरीके का आप यूज़ करिएगा इस रेमेडी को, रेगुलर बेसिस पे यूज़ करिएगा रात के टाइम पे। जब रेमेडी को आप अपने फेस पर रिमूव कर देते हैं उसके बाद आपको फेस को मॉइस्चराइज ज़रूर करना है। मैं यहाँ पे कभी रोज़ वाटर का यूज़ करती थी या फिर एलोवेरा जो जेल होता है उसे मैं डायरेक्टली फेस पर अप्लाई कर लेती थी, तो मुझे बहुत ही अच्छे रिजल्ट इसके मिले थे। धीरे धीरे करके मेरी झाइयाँ हल्की होने लगी थी और फिर गायब हो गई थी। और दोस्तों इस रेमेडी को फेस पर यूज़ करते हुए ना मुझे लगभग दो महीने हो गए थे और मुझे मतलब लग नहीं रहा था कि अच्छा रिजल्ट मुझे मिलेगा, लेकिन दो महीने यूज़ करते करते मुझे धीरे धीरे करके जो झाइयाँ हैं ना वो अपनी हल्की होती नज़र आ रही थी, जो डार्क थी ना वो बहुत लाइट होती जा रही थी। तो मुझे लग रहा था कि रेमेडी असर ज़रूर कर रही है, तो मैं कंटिन्यू इसे यूज़ करती गई। आप भी इसी तरीके से इसको यूज़ करिए जैसा कि आपको इस वीडियो में बताया जा रहा है। लेकिन दोस्तों सबका स्किन टेक्सचर अलग होता है, स्किन टाइप अलग होता है, तो हर किसी को रिजल्ट जो है एक जैसे आए ये ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है। किसी को जल्दी भी आ सकते हैं, किसी को और ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन रेमेडी असर ज़रूर करती है, इतना मैं कह सकती हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है तो डेफिनेटली आपको भी मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें और सभी के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी के वीडियो काम आ सके। और आप में से जितने भी लोग चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा ऐसे ही अमेजिंग रेमेडी के लिए। जल्दी मिलूंगी फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।